Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 20 अक्टूबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारे इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि इंस्पिरेशन फोर किस एजेंसी द्वारा लॉन्च किया गया एक अंतरिक्ष मिशन है। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर था स्पेस एक्स, सी वाला ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर था। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की करंट अफेयर की। देखिए, पहला अपडेट आपके सामने है, दिल्ली के उद्यमी जिनको हाल ही में अर्थ शॉट पुरस्कार के लिए चुना गया है। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर देखिएगा विद्युत मोहन, जो कि दिल्ली के एक उद्यमी है, इन्हीं को हाल ही में ये अर्थ शॉट पुरस्कार के लिए चुना गया है। थोड़ा डिटेल में बात करते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ देखिएगा जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, इनका नाम आपको यहाँ पर ध्यान रखना है विद्युत मोहन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा इस पुरस्कार की अगर बात करते हैं तो इस पुरस्कार को इको पुरस्कार भी कहा जाता है, अर्थ शॉट पुरस्कार या फिर इको पुरस्कार, ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर विद्युत मोहन की अगुवाई वाली जो टाकाचर परियोजना है, इसको फसलों के अवशेषों को बिक्री योग्य जैव उत्पादों में बदलने की जो नवोन्मेषी किफ़ायती तकनीक है, इसी के लिए हमारी स्वच्छ वायु की श्रेणी में इनको विजेता घोषित किया है और इन्हें इनाम के रूप में 10 लाख ब्रिटिश पाउंड दिए गए हैं। 10 लाख ब्रिटिश पाउंड के अगर मैं इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करता हूं तो लगभग ये हुए 10.3 करोड़ रुपए के समथिंग हो गए, जो कि ये इनकी इनामी राशि है। तो ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्यों दिया गया इनको? इन्होंने एक परियोजना, इनकी अगुवाई में एक परियोजना शुरू की गई थी, टाकाचर परियोजना, जिसका कार्य क्या था, फसलों के जो अवशेष हैं उनको बिक्री योग्य बनाने, बिक्री योग्य जैव उत्पादों में बदलने के लिए इन्होंने ये किफ़ायती तकनीक लॉन्च की है और उसी के लिए इनको ये इको ऑस्कर या फिर अर्थ शॉट पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, हाल ही में उत्तराखंड में खोजे गए एलियम नेगियनम किसकी नई किस्म है? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा प्याज। देखिए एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये जो एलियम है नेगियनम है, ये यहाँ पर अभी वैज्ञानिकों की नज़र में अभी आई है। हालांकि ये 2019 से जो है इसकी खेती वहाँ पे स्थानीय लोग किए जा के द्वारा की जा रही थी उत्तराखंड में, बट साइंटिस्टों के जो भारत के वैज्ञानिक है उनकी नज़र में अभी आई है ये। और यहाँ पे पर्टिकुलर इसको प्याज की किस्म नहीं कह सकते आप, यहाँ पर ऑप्शन है इसलिए हमने यहाँ इसका करेक्ट आंसर प्याज लिखा है। बाकी इस जो किस्म है ये एलियम नेगिनम, इसमें प्याज के अलावा लहसुन और कई सारी जो मतलब कि जो चीज़ें हैं उनका इसके अंदर मिश्रण पाया गया है इसके अंदर। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है।
नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा किस राज्य में ललन स्मरण उत्सव का आयोजन किया जा रहा है। तो कर, यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा आपका बांग्लादेश। देखिए एक बात हो रही है ललन स्मरण उत्सव की। यहाँ देखिएगा इस उत्सव के बारे में थोड़ा सा डिटेल्स में बात करते हैं। बांग्लादेश में महान सूफी संत रहे हैं लालन फकीर। इनकी हाल ही में 131वीं पुण्यतिथि के अवसर पर बांग्लादेश शिल्पकला अकादमी ने ये लालन स्मरण उत्सव का आयोजन किया है। अगर मैं बात करता हूँ देखिएगा जो सूफी संत है इनके बारे में, तो यहाँ देखिएगा ये इनका जो महत्वपूर्ण योगदान रहा था देश के लिए, ये अविभाजित हिंदुस्तान जब विभाजित नहीं हुआ था उस टाइम पे खास तौर पर बंगाल क्षेत्र में अपने समय के एक महान रहस्यवादी संत, दार्शनिक और समाज सुधारक थे ये, इतना आपको ध्यान रखना है। और इन्हीं की हाल ही में ये 131वीं पुण्यतिथि मनाई गई है, जिसके तहत ये ललन स्मरण उत्सव का आयोजन किया गया है बांग्लादेश के अंदर। नेक्स्ट अपडेट देखिएगा, किस राज्य ने 17 अक्टूबर 2021 को मेरा घर मेरे नाम योजना लॉन्च की है? तो करेक्ट आंसर होगा पंजाब सरकार ने। पंजाब सरकार ने ये मेरा घर मेरे नाम स्कीम लॉन्च की है, इतना सा आप ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट अपडेट देखिएगा यहाँ पर, हाल ही में कौन सा देश उष्णकटिबंधीय तूफान कोम्पासु की चपेट में आया आने के कारण खबरों में रहा है? तो करेक्ट आंसर होगा फिलीपींस। देखिए जो कोम्पासु चक्रवात है ये अभी आया है फिलीपींस के, फिलीपींस इससे काफ़ी फिलीपींस में से तबाही हुई है और ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है यहाँ पर, ठीक है। कोम्पासु जो चक्रवात है, या फिर डायरेक्टली यहाँ पर आपसे पूछ लिया जा सकता है कि जो कोम्पासु ये क्या है जो हाल ही में खबरों में रहा है, तो एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात तूफान है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, आरबीआई ने अमिताभ चौधरी की तीन साल की अवधि के लिए किस बैंक के एमडी एवं सीईओ के रूप में फिर से नियुक्ति को मंजूरी दे दी है? करेक्ट आंसर होगा आपका यहाँ पर एक्सिस बैंक। देखिए यहाँ पर इससे पहले भी अमिताभ चौधरी एक्सिस बैंक के एमडी और सीईओ थे, लेकिन यहाँ पर इनका कार्यकाल अभी समाप्त हो रहा था। एक बार फिर से आरबीआई ने इनके तीन साल के लिए इस पद पर नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। तीन साल तक के लिए फिर से अमिताभ चौधरी एक्सिस बैंक के सीईओ और एमडी के रूप में कार्यरत रहेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, किस देश ने लॉन्ग मार्च 2D rocket पर ताइवान उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से अपना पहला सौर अन्वेषण उपग्रह सी है सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? तो करेक्ट आंसर होगा चीन। देखिए यहाँ पर ये चीन का पहला सौर अन्वेषण सैटेलाइट है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है यहाँ पर, किसका? चीन का। और इसको नाम क्या दिया गया है? सीहे इसको नाम दिया गया है। और हाल ही यहाँ पर इसको जो ताइवान उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र चीन का, वहाँ से लॉन्ग मार्च 2D rockets के जरिए इसका सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया है।
नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 20 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में देश के कौन से अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन करेंगे? करेक्ट आंसर होगा आपका डी वाला, उनतीसवें। देखिए देश का उनतीसवां हवाई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की बात हो रही है यहाँ पर, ये बन गया है कौन सा, जो कुशीनगर है उत्तर प्रदेश का, ये देश का उनतीसवां अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन गया है, जिसका उद्घाटन आज यानी कि 20 अक्टूबर को प्रधानमंत्री मोदी द्वारा किया जाएगा। देखिए ये जो हवाई अड्डा है, वैसे काफ़ी जब मतलब कि हमारे आज़ादी मिली थी देश को, उससे पहले अंग्रेज़ों के द्वारा यहाँ पर हवाई पट्टी का निर्माण किया गया था, बट उस टाइम पे इसको यूज नहीं किया गया था। पहली बार जब इसका यूज किया गया था वो किया गया था जब बौद्ध सम्मेलन हुआ था, उसके दौरान विभिन्न देशों के से जो लोग आए थे उनके लिए इसका पहली बार इस पट्टी का रनवे का उपयोग किया गया था। और अभी फिर यहाँ पर इसका पुनरुद्धार किया गया है, जीर्णोद्धार किया गया है और इसको अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बनाया गया है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, देश का उनतीसवां अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। उसके अलावा एक और पॉइंट यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये उत्तर प्रदेश का तीसरा और सबसे बड़ा रनवे वाला हवाई अड्डा है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट देखिएगा, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का निवास प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाली पहली महिला निम्न में से कौन बन गई है? करेक्ट आंसर होगा आपका यहाँ पर फतिमा बानो। देखिए फतिमा बानो हाल ही में लद्दाख का प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र करने वाली पहली महिला बन गई है। यहाँ देखिएगा, पिछले टाइम पे आपको मैंने बताया भी था और आपने भी पढ़ा होगा अच्छे से। देखिएगा, केंद्र सरकार ने 5 अगस्त 2019 को तत्कालीन जम्मू कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित किया था और वहाँ जो आर्टिकल 370 की जो विशेष दर्जा दिया गया था जम्मू कश्मीर को, वो वहाँ पर समाप्त किया गया था। ठीक है, तो उसके बाद लद्दाख को भी एक केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था अलग से, आपको याद है। ठीक है, तो उसके बाद में यहाँ पर जो है, जो क्या होता था अब तक यहाँ पर 2019 का जो घटनाक्रम था वहाँ तक सभी को जो है केवल जम्मू कश्मीर की नागरिकता का निवास का प्रमाण पत्र दिया जाता था, लेकिन अभी यहाँ पर लद्दाख को अलग से केंद्र शासित बनाया गया है और उसके बाद में यहाँ पर इसका पहला निवास प्रमाण पत्र दिया गया है और ये यहाँ पर ये पहली महिला बन गई है फतिमा बानो, इसका लद्दाख का निवास प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाली। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, पश्चिमी कमान के चीफ ऑफ स्टाफ का पदभार हाल ही में किसने ग्रहण किया है? करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर आपका लेफ्टिनेंट जनरल देवेंद्र शर्मा। इन्होंने यहाँ पर हाल ही पश्चिमी कमान के चीफ ऑफ स्टाफ का पदभार ग्रहण किया है। नेक्स्ट यहाँ पर अब बात करते हैं जो आज की क्विज है, इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो देखिए क्वेश्चन है कि किस भारतीय शतरंज ग्रैंड मास्टर ने नॉर्वे शतरंज ओपन चैंपियनशिप 2021 का खिताब अपने नाम किया था? जो भी करेक्ट आंसर है आपको लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। सो गाइस ये थी आज की current affairs. होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।